Hello friends, welcome to my channel, कैसे हैं आप सब? उमीद करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, तंदरुस्थ होंगे दोस्तों, रजाना आपको पानी में भिगो कर इन चीजों का सेवन करना है ये 5 ऐसी चीजें हैं जिनका अगर रजाना इस तरीके से भिगो कर सेवन किया जाता है तो ये हर एक इनसान के लिए अम्रत साबित होंगे दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी ही 5 चीजों के बारे में बताने जारी हूँ जो कि अगर आप रात को पानी में भिगोते हैं और सुबह खाली पेट इसका सेवन करते हैं तो बहुत फाइदा होगा तो आप सिर से लेकर पैर तक के जितनी भी समस्याइं हैं, उनसे बच्चे रहेंगे साथी साथ बुडापे के अंदर आने वली समस्याइं भी आपको नहीं आएंगी आपको बुडापा नहीं आएगा, इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी उमर नहीं बड़ेगी आपकी उमर बढ़ेगी लेकिन दो तरह से उसका फाइदा आपको मिलेगा पहला होगा कि उमर बढ़ने के कारण बॉडी के अंदर जो कमजोरी आ जाती है ये प्रोसेस स्लो डाउन हो जाएगा दूसरा प्रोसेस होगा कि भुडापा आते आते जो बिमारियां बॉडी में घर कर जाती है तो उनसे भी आप बचे रहेंगे तो जली जानते हैं इस चीजों को की सेवन कैसे किया जाता है और ये कौन सी है दोस्तो वीडियो में आगे चलते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको कहना चाहती हूँ कि अगर आप अपने मोटापे को घटाना चाहते हैं या वजन को बढ़ाना चाहते हैं आइडियल वीट पर आना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आपको एक नंबर दिखाई दे रहा है उसके WhatsApp पर Yes लिख कर भीजीगा मैं आपको बताऊँगे कि किस तरीके से आप अपनी फैट को Reduce कर सकते हैं पहली चीज है दोस्तों खस-कस खस-कस छोटे-छोटे दौनों के रूप में होती है इसमें विटामिन, मिनरल और फाइबर काफी अच्छी मातरा में होता है इसके अदर कैलशियम, मेगनेशियम, फासपोरस, हेल्दी फैट्स, कार्भोहाइट्रेट, प्रोटेन ये सबी चीज़े पाई जाती है खस-कस का लगातार सेवन करने से हमारी हटिया मजबूत होती है हमारा दिमाग रिलेक्स होता है ये हमारे दिल के लिए बहुत फाइदे मंद है खस-कस डाइजेशन को इंप्रूब करती है तो अच्छा के लिए एक काफी फाइदे मंद है इसके अंदर पेन रिलिफ प्रॉपर्टी पाई जाती है जो उमर बढ़ने के साथ-साथ अगर आपके शरी में दर्द रहता है तो उससे आपको अराम दिलाएगी इसके इस्तमाल करने से रात को आधा चमच अगर खस-कस को आप रात को भिगो देते हैं और सुबह नाशते से आधा गंटा पहले दूद के साथ इसका सेवन करते हैं तो दोस्तों खस-कस की जो तासीर होती है वो ठंडी है अगर आपने इसे नॉर्मल दूद के अदर मिक्स किया है और अगर आपने इसे उबाल कर दूद के अदर लिया है तो इसकी तासीर गरम बन जाती है तो सरदियों में अगर आप ले रहे हैं तो इसे उबाल कर सेवन कीचिएगा और गर्मियों में ले रहे हैं तो इसे भिगो कर उसके बाद नॉर्मल दूद के साथ सेवन कीचिएगा दूसरी चीज है किश्मिश किशमिश में आइरन और बहुत सारे एंटियोक्सिडन्ट होते हैं जो कि बॉड़ी में नया खून बनाते हैं हमारे पेट को साफ करते हैं दोस्तो किशमिश के अंदर विटामिन A परचूर मातरा में होता है जो कि हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाता है इसमें potassium पाय जाता है जो दिल को स्वस्त रखता है जो blood pressure को normal रखता है इसमें calcium होता है जो कि हड़ियों को मجबूती देता है दूस्तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे यह समस्याईơn ये problems हमारी बॉड़ी में पैदा होने लगती है तो रोजाना करीब आपने 8-10 किश्मिश लेनी है, रात को पानी में भिगो दीजिए और सुबह खाली बेट आपने इसे चबा-चबा कर इस्तमाल कर लेना है आपने करीबंत 1 गंटे तक कुछ भी नहीं खाना, लेकिन इसे लेने के जस्ट बाद आपने 3-4 गुट गुन-गुना पानी ज़रूर पीना है तीसरी चीज़ है दोस्तों, अलसी अलसी के बीजों में बहुत सारे प्रोटीन होते हैं, बहुत सारा फाइबर होता है इसमें ओमेगा 3 fatty acid नाम का एक healthy fat होता है अलसी को खाने से आपकी बॉड़ी में cancer होने का risk बहुत कम हो जाता है आपका weight maintain होगा इसका अगला फाइदा जो आपको मिलेगा वो आपके blood pressure और cholesterol को ये normal करेगा इसलिए बढ़ती उमर में अलसी के बीच आपको उपनी diet में ज़रूर शामिल करने चाहिए दोस्तों जब भी आप अलसी के बीजों का seven करें तो आप हमेशा ही इसे dry roast करके इस्तमाल करिएगा तो ये अलसी की जो तासीर है वो normal हो जाती है और आप इसे गर्मियों में बहुत असानी से इस्तमाल कर पाएंगे और इसके सारे फाइदे भी ले पाएंगे दोस्तों next चीज है बदाम बदाम के अंदर protein, magnesium बहुत ही सादा होता है ये हमारे शरीर के अंगों को energy देता है रोजाना 7-8 बदाम अगर आप बिगो कर खा लेते हैं तो ये आपके skin पर तो ग्लो लाएगा है क्योंकि इसके अंदर vitamin E होता है साथ ही साथ ये हमारे सोचने समझने की शंता को भी तेज कर देता है नेक्स और लास्ट चीज है दोस्तो मेथी दाना बहुत कम हलकी है मेथी दाना खाने के बहुत सारिफाइड है इसमें अच्छी मातरा में iron होता है जो खून की कमी को दूर करता है ये हमारे blood pressure को control करता है पुर्षों के अंदर ये testosterone नाम की harmon को बढ़ा देता है दोस्तो बढ़ती उमर के कारण पुर्षों के अंदर जो harmon की कमी आजाती है यद्जिशरी में कमजोरी रहने लगती है उसे ये दूर कर देता है मेथी दाने का सेवन करने से कमजोरी दूर होती है रोजाना रात के समय एक चमच मेथी दाने को अगर आप कांच के गिलास में बिगो कर रखते हैं तो ये आपके लिए काफी फाइदे मंद होगा सुबर आपने मेथी भी खाले नहीं है और उपर से पानी भी दिरे दिरे पीते जाई दीरे दीरे चबा-चबा कर इसका इस्तमाल करना है एक दम से घत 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 नहीं लेना दोस्तो वैसे तो इसकी तासीर गरम होती है लेकिन जब हम इसे बिगो कर लेते हैं और निश्चित मातरा में सेवन करते हैं हमारे लिए फायदे मन बन जाती है सर्दियों के मौसम में आप मेथी दाने का powder direct पानी के साथ ले सकते हैं लेकिन गर्मियों के मौसम में आपने इसका इस्तमाल पानी में भीगो कर ही करना है दोस्तों ये diabetes को control करती है तो दोस्तों आपने एक साथ इन पांचों चीज़ों को भीगो कर नहीं खाना हाँ आप मेथी दाने की अंदर आप किश्मिश मिक्स करके यानि किश्मिश को भिगो कर ले सकते हैं खसकस जिस दिन ले रहे हैं वो अकेली लीजिएगा आलमंड भी आप किसी के साथ सेवन कर सकते हैं इस तरीके से अगर आप इस्तमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत फाइडिमन दोगा आहरवेट की हम माने तो हजारों सारों से ये मानेता है कि पानी में भिगो कर अगर इन चीजों का सेवन किया जाता है इन ड्राइफ्रूट्स का सेवन किया जाता है तो इसके अंदर फाइबर कंटेंट काफी बढ़ जाता है जो कि हमारी बोड़ी में न्यूट्रेंट की कमी को पूरा कर देता है प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर देता है दोस्तो एक चीज़ आपको बता दू कि अगर रोजाना इनका सेवन कर लिया जाता है तो बोड़ी हमेशा एनरजेटिक रहेगी अगर आप सारी चीज़ों को या दो चीज़ों को भी एक साथ नहीं लेना चाहते तो रोजाना एक चीज़ों को पानी में भीगोकर ज़रूर लीचेगा ताकि आपको किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं आए दोस्तो ये जानकारी इन्फोर्मिशन यहीं तक थी मैं उमीद करती हूँ कि जानकारी आपके लिए फाइदे मन्त होगी अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी आपके काम किये तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेर कीजिएगा मिलकर इस दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद